मुथुवेल पांडियन एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर होता है जो अपनी फैमिली के साथ चेन्नई में रहता है। मुथुवेल की फैमिली में उसकी वाइफ विजी, बेटा अर्जुन जो कि एक एसीपी होता है और उसके बेटे की वाइफ श्वेता और एक ग्रैंडसन होता है। उसका बेटा एसीपी अर्जुन एक गैंगस्टर वर्मन को ढूंढ रहा होता है जो मंदिरों में से देवी देवताओं की एंशिएंट एंड हिस्टोरिकल मूर्तियां चोरी करता है और उन्हें फॉरेन कंट्रीज में बेच देता है। एक बार एसीपी अर्जुन वर्मन के एक गुंडे सीनू को पकड़ लेता है और सीनू को थर्ड डिग्री टॉर्चर देके उससे वर्मन और मंदिरों में से चोरी हुई मूर्तियों के बारे में पूछता है, लेकिन फिर भी सीनू एसीपी अर्जुन को कुछ नहीं बताता। धीरे धीरे एसीपी अर्जुन जैसे ही वर्मन को पकड़ने के करीब पहुंचता है, एक दिन वह अचानक से लापता हो जाता है और पूरे पुलिस डिपार्टमेंट में ये न्यूज़ फैल जाती है कि एसीपी अर्जुन ने सुसाइड कर लिया है। और अपने बेटे की मौत की खबर सुन के मुथुवेल बहुत ही दुखी होता है और मुथुवेल अपने आप को दोषी समझता है कि उसने अपने बेटे को ईमानदार और निडर बनाया और आज यही ईमानदारी उसकी मौत की वजह बन गई। मुथुवेल ये जानता होता है कि उसका बेटा कभी सुसाइड नहीं कर सकता, बल्कि किसी ने उसका मर्डर किया है और जिसने भी उसके बेटे को मारा है वह हर हाल में उनका पता लगाना चाहता है। इसलिए मुथुवेल उस गुंडे सीनू से मिलता है और वो उसको मार देता है। एक लोकल टैक्सी ड्राइवर विमल की हेल्प से वह सीनू की बॉडी को ठिकाने लगा देता है और दूसरी तरफ वर्मन के आदमी मुथुवेल के ग्रैंडसन को मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन मुथुवेल उसे बचा लेता है और मुथुवेल वर्मन से कहता है कि उसे और उसकी फैमिली को अकेला छोड़ दो, लेकिन वर्मन मना कर देता और कहता है कि मैं हर हाल में अपने आदमी सीनू की मौत का बदला लेके रहूंगा और इसके लिए मैं तुझे और तेरी फैमिली को खत्म करूंगा। यह सब सुन के मुथुवेल अब वर्मन से लड़ने का फैसला करता है और इसके लिए मुथुवेल नरसिम्हा से मिलता है। नरसिम्हा भी पहले एक बहुत बड़ा क्रिमिनल हुआ करता था, लेकिन अब वो सुधर चुका है और नरसिम्हा अपने चार सबसे बेस्ट शूटर को मुथुवेल को दे देता है और मुथुवेल वर्मन के ट्रक्स को पकड़ लेता है जो मंदिर से चोरी हुई मूर्तियों को ट्रांसपोर्ट कर रहे होते हैं और इसकी वजह से मुथुवेल वर्मन को ब्लैकमेल करता है और उससे भीख मंगवा कर उसकी इंसल्ट भी करता है। वर्मन एक बहुत बड़े क्रिमिनल कामदेव को मुथुवेल और उसकी फैमिली को मारने की सुपारी देता है, लेकिन मुथुवेल और उसके आदमी कामदेव के सभी लोगों को मार देते हैं और मुथुवेल का ये रूप देख के उसकी पत्नी और उसकी बहू को बहुत शौक लगता है, क्योंकि मुथुवेल आज तक अपनी फैमिली के सामने एक सीधा और भोला भाला आदमी बन के रहता है। और कामदेव वर्मन को ये समझाता है कि जिस Jailer को तुमने मारने की सुपारी दी है वो उन सब गुंडों का बाप है। और कामदेव बताता है कि मुथुवेल आज से पंद्रह साल पहले तिहाड़ जेल का Jailer था और तिहाड़ जेल में देश के सबसे खतरनाक क्रिमिनल रखे जाते थे, जिनके बहुत बड़े बड़े पॉलिटिकल कॉन्टेक्ट होते थे, लेकिन फिर भी बड़े बड़े क्रिमिनल उस Jailer से डरते थे। और दूसरी तरफ मुथुवेल ने नरसिम्हा और कामदेव जैसे कई बड़े क्रिमिनल को सुधार दिया था, इसलिए वो सब लोग आज भी उसकी इज्जत करते हैं। और मुथुवेल अपने आदमियों के साथ वर्मन के ठिकाने पर हमला करता है और वर्मन के सारे आदमियों को मार डालता है, लेकिन जैसे ही वो वर्मन को मारने वाला होता है तभी वर्मन बताता है कि उसका बेटा एसीपी अर्जुन अभी तक जीवित है और उसे कहीं पर किडनैप करके रखा होता है। लेकिन मुथुवेल अपने परिवार को नहीं बताता है कि अर्जुन अभी जिंदा है। फिर वर्मन और मुथुवेल एक समझौता करते हैं और वर्मन मुथुवेल से कहता है कि तू मुझे एक प्राचीन टेम्पल में रखा एक मुकुट यानी क्राउन लाके देगा। उस क्राउन को शिवाजी महाराज ने उस टेम्पल को गिफ्ट किया था। वह एक यूनिक और एंशिएंट काउंट है, इसलिए उसकी कीमत अरबों में होगी। अगर तू क्राउन लाके मुझे दे देगा तो मैं तेरे बेटे को छोड़ दूंगा। अब वो क्राउन आंध्र प्रदेश के एक टेम्पल में रखा हुआ है। उस टेम्पल में एंट्री सिर्फ देश के प्राइम मिनिस्टर और उस मंदिर के ट्रस्टीज को थी और उस टेम्पल का एक ट्रस्टी एक एक्टर ब्लास्ट मोहन भी होता है। एक्टर ब्लास्ट मोहन एक डांसर लड़की पे फिदा होता है और उस लड़की के लिए वह महंगे महंगे गिफ्ट भिजवाता है। लेकिन जो आदमी ब्लास्ट मोहन की गिफ्ट लेके जाता है उस लड़की पे, वो उसे अपना गिफ्ट कह के उस लड़की को दे देता है और कहता है कि ये मैं तुम्हारे लिए लेके आया हूँ। इसलिए वो डांसर लड़की उस आदमी से प्यार करने लग जाती है। वो आदमी भी एक डायरेक्टर होता है जो ब्लास्ट मोहन की फिल्म डायरेक्ट कर रहा होता है। इसलिए मुथुवेल उस आदमी को ब्लैकमेल करता है और कहता है कि अगर मैंने तुम्हारे प्यार की कहानी ब्लास्ट मोहन को बता दी तो वो तुम्हें जान से मार देगा। इसलिए वो डायरेक्टर मुथुवेल के कहने पर ब्लास्ट मोहन के साथ एक नकली फिल्म डायरेक्ट करता है और उस फिल्म में टेम्पल से क्राउन चोरी करने का सीन भी होता है। इसलिए ब्लास्ट मोहन उस मंदिर में शूटिंग के बहाने सबको एंट्री दिलवा देता है और इसी सीन का फायदा उठा के मुथुवेल उस क्राउन को चोरी कर लेता है और मुथुवेल वह क्राउन वर्मन के पास भिजवा देता है और वर्मन अर्जुन को छोड़ने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन तब पता चलता है कि एसीपी अर्जुन एक करप्ट पुलिस ऑफिसर था और अर्जुन वर्मन से कहता है कि मैं तुम्हारे साथ डील करना चाहता था, तुम जो भी मूर्तियां चोरी करते मैं बिना चेकिंग के उन मूर्तियों को इस स्टेट से बाहर निकलवा देता। और अर्जुन पैसों के लिए अपने फादर को मारने को भी तैयार हो जाता है। लेकिन तब वर्मन को पता चलता है कि वो क्राउन बिल्कुल नकली है और उस क्राउन के अंदर एक छोटा सा स्पाई कैमरा लगा हुआ है, जिसकी हेल्प से मुथुवेल अर्जुन की सारी बातें सुन लेता है। मुथुवेल अपने आदमियों और कामदेव के साथ वर्मन के ठिकाने पर हमला कर देता है और उसके सारे आदमियों को मार देता है। और दूसरी तरफ नरसिम्हा मुथुवेल की फैमिली को प्रोटेक्ट करता है, जिसको मारने के लिए वर्मन ने अपने आदमी भेजे थे। और बाद में मुथुवेल अपने बेटे को सरेंडर करने का मौका देता है, लेकिन अर्जुन मना कर देता है और अपने पिता को मारने के लिए गन निकाल लेता है। लेकिन मुथुवेल के स्नाइपर अर्जुन को गोली मार के उसे मार देते हैं और मुथुवेल दुखी मन से उसे मरता हुआ छोड़ के चला जाता है। और इसी के साथ हमारी मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।